तो वैसे यहाँ पर यह रहा मेरे पास Vivo Y35 smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में टॉप 60, जी हाँ दोस्तों 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features बताऊंगा, ताकि आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग, ऑसम, कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये स्मार्टफोन महंगा पड़ा या सस्ता देखने के लिए यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए, उसके बाद आपके सामने ही प्राइस दिखेगा। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो थ्री फिंगर को नीचे लेकर आना, गॉट it पर आपको दो बार क्लिक करना है। उसके बाद से आप जब भी थ्री फिंगर को नीचे लेकर आएंगे स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। अगर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है, एग्जाम्पल ऊपर से लेकर नीचे तक आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है, तो क्या करेंगे, सबसे पहले थ्री फिंगर को नीचे लेकर आकर स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद लॉन्ग स्क्रीनशॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कहाँ तक चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट, इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ तक कहाँ तक चाहिए सेलेक्ट कर लेना है, कर लिया। उसके बाद सेव बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप दो दो एप्लीकेशंस को एक ही फोन में, एक ही वक्त में, एक ही स्क्रीन में यूज करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाना है, नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप इस तरह से दो दो एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर भी इस तरह से आप कर सकते हैं। दोस्तों अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है, दूसरा एप्लीकेशन ये, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। वापस डबल क्लिक करेंगे तो इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए अब मान लो आप यहाँ पर मेनू बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक पेज में एक ही यहाँ पर एप्लीकेशन दिख रहा है। आप इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस स्टाइल में आ जाएगा, जो स्टाइल आपको अच्छा लगता है यहाँ पर कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर ये जो डायल पैड है इससे हम कॉल करते हैं तो सामने वाले को अनाउंसमेंट सुनाई देगा। उसके लिए आपको क्या करना है, डायल पैड में यहाँ पर डायल करना है star hash star hash double five double six double eight hash star hash star dial कर देना है। यहाँ से इसको ऑन करना है। ऑन करेंगे तो यहाँ पर अभी ये तो डायलर है ना, अभी यहाँ पर एक नया डायलर निकल कर आएगा, ये देख सकते हैं। इसको ऑन करना है। ऑन करके यहाँ पर सेट एस डिफॉल्ट पर क्लिक करके यहाँ से इसको डिफॉल्ट कर लेना है नए डायलर को। यहाँ पर हमने कर लिया। तो अभी इसको निकाल कर है ना, इसको हम निकालेंगे, रिमूव करेंगे और इस डायलर को जो नया वाला डायलर था इसको हम लेकर, इसको हम यहाँ पर लेकर रखेंगे बाजू में। तो यहाँ पर अभी यहाँ पर डायलर ये जो है ना, आ, आप इससे कॉल करते हैं तो सामने वाले को अनाउंसमेंट सुनाई नहीं देगा। यहाँ से आप अनाउंसमेंट ऑफ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आई मैनेजर बोलकर एक एप्लीकेशन मिलता है, टिक करके एग्री हो जाना है, एक और बार टिक करके एग्री हो जाना है। आपको इसमें आना है, यहाँ से ऑप्टिमाइज करना है। अगर आपका स्मार्टफोन लैग होता है तो यहाँ से आप ऑप्टिमाइज करेंगे तो आपका स्मार्टफोन और भी स्पीड चलता है। दोस्तों यहाँ पर ये पूरा होने के बाद आपको आना है बैक, यहाँ पर है और सिक्योरिटी स्कैन, यहाँ से आप एग्री करके आएंगे तो यहाँ से आप स्कैन कर सकते हैं एप्लीकेशंस को। अगर ऐसे कोई एप्लीकेशंस आपके फोन में है जिससे आपके फ़ोन को रिस्क है। हैकिंग के रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन हैं क्या, वो यहाँ पर आपको स्कैन करके बताएगा। आप यहाँ पर स्कैन करते रहना इसको ऊपर ऊपर। तो चलिए उसके बाद बैक आने के बाद स्पेस क्लीनअप पर आप क्लिक करके यहाँ से इसको क्लीन कर सकते हैं। जो जंक फाइल है, वेस्ट डेटा है, ये क्लीन करेगा। तो अभी फिलहाल तो ये लोड हो रहा है, लोड होने दो। लोड होने के बाद आपको क्लीन अप ऑल पर क्लिक कर देना कुछ इस तरह से, और स्टोरेज में स्पेस आ जाएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे दोस्तों यहाँ पर हम सेटिंग्स में। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है सबसे पहले डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है सबसे पहले आई प्रोटेक्शन। आप इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है, तो आपकी आंखों को इफेक्ट वगैरह नहीं पड़ेगा स्क्रीन का। और यहाँ से इसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। आप ब्राउजिंग वगैरह कर रहे हैं या स्टडी करते हैं आप फोन में तो इसको ऑन करना, आपकी आंख सेफ रहेंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर डार्क थीम है, इसको ऑन करेंगे तो पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता है स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको एनी टाइम जरूर ऑन करके यूज करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर स्क्रीन टाइम आउट है, यहाँ से आप मैक्सिमम तीस मिनट्स तक कर सकते हैं। आपने एक मिनट कर लिया तो आपने फोन को रखा है, यूज करना बंद कर दिया, लेकिन स्क्रीन ऑन है ना, तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। आते हैं और बैक, आपको यहाँ पर मिलता है ऑटो रोटेट स्क्रीन। इसको ऑन करेंगे तो जैसे आप फोन को रोटेट करते हैं पूरा स्क्रीन अंदर का जो है ना वो भी उसी तरह रोटेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर स्क्रीन कलर्स है, इस setting में आकर आप प्रोफेशनल कर सकते हैं, ब्राइट कर सकते हैं, और इसके अलावा कलर टेम्परेचर को भी एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, आपको जो अच्छा लगे। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज इस setting में आना है। अभी बाय डिफॉल्ट तो ये इतने थे, ये बाय डिफॉल्ट कुछ इस तरह से होता है, आपका भी इसी तरह होगा। और यहाँ पर इतने छोटे फॉन्ट्स दिखते हैं। अगर आपकी आंख कमजोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है, तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। ये देख लीजिए इतने बड़े भी दिखेंगे, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर है डिस्प्ले साइज, मतलब मतलब ये जो स्क्रीन है ना ये बटन्स के साथ में बड़ा हो जाता है, ये देख सकते हैं। यहाँ पर आप इसको प्लस पर क्लिक करके बड़ा करेंगे तो ये देख सकते हैं। यहाँ पर मैं यहाँ पर अभी फिलहाल तो इसको स्टैंडर्ड ही कर लेता हूँ। आता हूँ बैक और आपको यहाँ पर मिलता है फॉन्ट स्टाइल। अगर आपके फॉन्ट्स है ना स्टाइलिश नहीं है तो यहाँ पर दो बार टिक करके आना है, एग्री करके यहाँ से आप क्लासिक फॉन्ट्स रख सकते हैं अगर आपको ये अच्छे लगे तो, नहीं तो और भी स्टाइलिश वाले फॉन्ट्स आप चाहते हैं तो डाउनलोड मोर पर क्लिक करके डाउनलोड करके रख सकते हैं। बैक आने के बाद आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में आने के बाद नीचे आने के बाद इस तरह से स्टेटस बार दिखता होगा, इस स्टेटस बार में आना है। यहाँ पर नोटिफिकेशन मेथड है, इस setting में आप अगर नन करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आपको स्टेटस बार में कुछ भी नहीं बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे नंबर तो आपको कितने ऐप से नोटिफिकेशन आए हैं क्वांटिटी बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे आइकन्स तो आपको जो जो ऐप से नोटिफिकेशंस आए हैं यहाँ पर आपको उनके आइकन्स बताएंगे। उसके बाद display real time network speed, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप इंटरनेट यूज कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। उसके बाद यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं, बैटरी परसेंटेज देखने के लिए यहाँ पर आपको बताएगा। अभी एक स्टेप बैक आते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है नीचे आने के बाद में स्क्रीन रिफ्रेश रेट। आप यहाँ पर मैक्सिमम 90 हर्ट्ज तक स्क्रीन रिफ्रेश रेट रख सकते हैं। आप यहाँ पर 90 हर्ट्ज करेंगे तो आपका स्मार्टफोन थोड़ा स्मूथ चलता है दोस्तों।
आप यहाँ पर 60 हर्ट्ज करेंगे तो आपका स्मार्टफोन स्मूथ नहीं चलता है, लेकिन बैटरी बैकअप ज़्यादा देता है। आप यहाँ पर करेंगे इसको 90 हर्ट्ज तो स्मूथ चलता है, लेकिन बैटरी थोड़ा ज़्यादा कंज्यूम कर लेता है दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों वापस इस सेटिंग्स में और आना है भी यहाँ पर दिखता होगा डायनामिक इफेक्ट्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर लाइट इफेक्ट है दोस्तों, इस setting में आप आकर यहाँ से इसको ऑन कर लेना है और कस्टम टाइम को ऑफ करना। उसके बाद यहाँ पर इनकमिंग कॉल्स को ऑन कर लेना, light effect for incoming calls है, यहाँ से आप लाइट इफेक्ट रख सकते हैं। कॉल आने के बाद में एड लाइटिंग कैसा लगना चाहिए, यहाँ पर मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, मुझे ये अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं इसको अप्लाई कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये जो कलर है वो लगेगा कॉल आने के बाद में, काफ़ी अच्छा दिखता है दोस्तों यहाँ पर हो। तो चलिए बैक आने के बाद यहाँ पर है नीचे नोटिफिकेशन, इसको ऑन कर लेना और यहाँ पर है नोटिफिकेशन ऐप्स, यहाँ पर कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद में एड्स लाइटिंग लगना चाहिए, उन ऐप्स को आप सेट कर सकते हैं। आपने यहाँ पर सेट कर लिया, एग्जाम्पल में यहाँ पर बताने के लिए दो चार एप्लीकेशन को सेट कर लिया कर लिया। उसके बाद बैक आने के बाद यहाँ पर है लाइट इफेक्ट फॉर नोटिफिकेशन, मतलब आप यहाँ पर डिफरेंट लाइट रख देते हैं नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन के लिए इसको रख लेता हूँ, अप्लाई कर लिया। तो आपने यहाँ पर जो भी ऐप्स को सेट किया है और उनसे आपको नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह वो एड्स लाइटिंग लगता है, ये भी कमाल का दिखता है दोस्तों। आते हैं और बैक आपको यहाँ पर मिलता है भी home screen entering animation after unlock, मतलब आप अनलॉक करके आते हैं होम स्क्रीन पर तो एक एनिमेशन आता है, आप इसको सेट करेंगे तो नीचे से निकल कर आ रहे हैं एप्लीकेशन, ऐसा दिखेगा। एक सिंपल सा आप एनिमेशन यहाँ से भी सेट कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आपने फेस लॉक सेट करके रखा है तो लॉक स्क्रीन पर एक इस तरह से ताला बता देता है, आप वो ताला निकाल कर एक आइकन वगैरह रख सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। बैक आने के बाद यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन, मतलब आप चार्जिंग लगाते हैं तो लॉक स्क्रीन पर आपको एक एनिमेशन बता देता है, उसमें परसेंटेज बता देता है, वो आप यहाँ पर उसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर यूएसबी लगाने के बाद भी एक एनिमेशन आता है छोटा सा नीचे, वो भी उसका स्टाइल भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। और बैक आने के बाद स्क्रीन ऑन ऑफ एनिमेशन भी आप रख सकते हैं। आप अपने फोन को ऑन ऑफ करते हैं तो एक एनिमेशन आता है, वो एनिमेशन भी आप यहाँ पर रख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इस नोटिफिकेशन पैनल में आना है। आप इस फोन में वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज कर सकते हैं ताकि आप अपने वाईफाई का इंटरनेट हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है एस कैप्चर। आप इस एस कैप्चर में आकर लॉन्ग स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं। और यहाँ पर है दोस्तों रिकॉर्ड एनिमेशन, मतलब आप यहाँ पर रिसाइज करके अपने हिसाब से भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, छोटा बड़ा करके इसको देख लीजिए। यहाँ पर इतना आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है तो आपको क्या करना है, भी सेलेक्ट कर लिया, स्टार्ट कर देना है। आप फोन को यूज कर रहे हैं लेकिन बॉक्स जितना ये दिख रहा है इतना ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग होगा, बाकी का नहीं होगा। और यहाँ से इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। उसके बाद उसी एस कैप्चर में आपको और मिलता है, यहाँ पर देखते हैं तो चलिए यहाँ पर एस कैप्चर पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर है दोस्तों फनी स्क्रीनशॉट भी है यहाँ पर, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप फनी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अलग अलग शेप में। यहाँ पर देख लीजिए, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, इस तरह से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है आप शेप पर क्लिक करके, शेप स्क्रीनशॉट पर क्लिक करके यहाँ पर अलग अलग शेप में स्क्रीन रिकॉर्डिंग मतलब शॉट ले सकते हैं। ये देख सकते हैं, इसमें आप लेना चाहिए तो कहाँ का आपको लेना है स्क्रीनशॉट, इस तरह से आपको उसके ऊपर छोड़ देना है, नहीं तो आप फनी तो ये रहा, ये देख सकते हैं यहाँ पर ये फनी शेप है, ये क्या है भाई साहब, अब इसमें भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इतना आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक कर देना, इतना ये स्क्रीनशॉट लग जाता है, ये देख लीजिए। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी नोटिफिकेशन पैनल में हम आएंगे। यहाँ पर आपको इस तरह से स्लाइड करने के बाद मिलता है स्क्रीन रिकॉर्डर, मतलब यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐप लेने की जरूरत नहीं, एडिटिंग करने की जरूरत नहीं। पिक्चर क्वालिटी पर आप क्लिक करके यहाँ पर इसको हाई वगैरह कर सकते हैं, लो भी कर सकते हैं। और आप माइक वगैरह सेट करना चाहिए, माइक वगैरह सेट कर सकते हैं, माइक की setting वगैरह। उसके बाद स्टार्ट करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। यहाँ से इसको बंद भी कर सकते हैं आप वापस से। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी नोटिफिकेशन पैनल में हम जब आएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों do not disturb. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इस do not disturb को यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर इस पेंसिल पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद और बटन्स को आप यहाँ पर ऊपर छोड़ सकते हैं, मतलब ले सकते हैं ड्रैग करके। और भी यहाँ पर बटन्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। बेड टाइम मोड है, फोकस मोड है और यहाँ पर मिनी स्क्रीन मोड है, इसको भी ले सकता हूँ मैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ले लिया हूँ। और यहाँ पर देखें, यहाँ पर मिनी स्क्रीन मोड है, आप अपने फ़ोन को इस तरह से छोटा करके यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद हमने यहाँ पर लिया था और चलिए यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर बेड टाइम मोड है, ये भी do not disturb के रिगार्डिंग ही होता है। आप सोते वक्त यहाँ पर अपना टाइम डाल देना, आप कितने घंटे सोएंगे। उसके बाद आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है आपको पता ही नहीं चलेगा, आराम से आपकी नींद होगी दोस्तों। इसके अलावा इसी नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद हमने लिया आप यहाँ पर फोकस मोड को, यहाँ पर है दोस्तों ये कमाल का है फोकस मोड। यहाँ पर शो ऑल ऐप्स पर क्लिक करके यहाँ पर कौन से एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आप थोड़ी देर के लिए ब्लॉक करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। एग्जाम्पल चलिए यहाँ पर मैं फेसबुक को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, टर्न ऑन now करूँगा तो भी फेसबुक मैं ओपन करूँगा तो ओपन भी नहीं होगा, ये देख सकते हैं। और इसके नोटिफिकेशंस भी हमको यहाँ पर नहीं आएंगे। और उसके बाद अब यहाँ पर मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ, इस फोकस मोड को ऑफ कर लिया तो हमको यहाँ पर नोटिफिकेशंस भी आएंगे भी फेसबुक से, और यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन करूँगा तो ओपन भी होगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों आपको सेटिंग्स में आने के बाद और इस तरह से नीचे आना है, आपको यहाँ पर दिखता है नोटिफिकेशंस, इस setting में आना है और यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री इस setting में आकर इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको बहुत सारे नोटिफिकेशंस तो आते हैं, आपने यहाँ पर क्लियर कर लिया तो यहाँ पर वो सेव हो जाएंगे। बाद में आप आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से हमको नोटिफिकेशंस आए थे, हमने क्या क्या क्लियर किया है, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। आकर बैक आते हैं, आपको मिलता है यहाँ पर नीचे और बबल्स, मतलब यहाँ पर इसको ऑन करेंगे तो जैसे आपने देखा होगा फेसबुक मैसेंजर एक बबल आता है, क्लिक करने के बाद चार्ट ओपन होता है, वापस से क्लिक करने के बाद चार्ट क्लोज होता है ना, ऐसे आप यूज कर सकते हैं अदर एप्लीकेशंस को जो मैसेंजर वाले होते हैं। आते हैं दोस्तों बैक, आपको यहाँ पर मिलता है नोटिफिकेशंस ऑन लॉक स्क्रीन। आप यहाँ पर don't show any notifications करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फोन को, तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर आपको कुछ भी नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बता देता है। आप यहाँ पर करेंगे इसको शो करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आते हैं तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर आपको बताएंगे दोस्तों। तो चलिए उसके बाद नीचे है यहाँ पर वेक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशंस, इसको आप ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखें कुछ इस तरह से फ़ोन को, आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से स्क्रीन ऑन हो जाता है दोस्तों। आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं आपके हिसाब से। नीचे आने के बाद यहाँ पर होम स्क्रीन ऐप आइकन बैज इस setting में आना है। आप डू नॉट डिस्प्ले करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर कुछ भी नहीं बताएगी नोटिफिकेशन की निशानी। और यहाँ पर आप करेंगे दोस्तों एक डॉट करेंगे तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा। और यहाँ पर आप करेंगे नंबर तो आपको क्वांटिटी बताएगा उस ऐप से कितने नोटिफिकेशन आए हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में और आना है इस तरह से नीचे आपको यहाँ पर मिलता है अभी ऐप्स, इस setting में आपको आना है। यहाँ पर स्क्रीन टाइम मिलता है आपको, आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितने मिनट्स और कितने घंटे फोन को यूज किया है यहाँ पर देख सकते हैं। और पूरे वीक का डेटा भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। कमाल का फीचर ये है, नीचे आना है, आप कोई भी एप्लीकेशंस को टाइमर के साथ रख सकते हैं, टाइमर सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल चलिए यहाँ पर आपने कर लिया फेसबुक, यहाँ पर इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ से आप टाइम सेट कर सकते हैं, आ, दो घंटे तीन घंटे अपने हिसाब से, दो ढाई घंटे मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया कर लिया ओके पर आपको क्लिक कर देना है। अभी आप फेसबुक को एक दिन में ढाई घंटे ही यूज़ कर सकेंगे, इससे ज़्यादा नहीं यूज़ कर सकते। और यूज़ करना चाहते हैं तो दूसरे दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा, या तो इस setting में आकर टाइमर बढ़ाना पड़ेगा दोस्तों। आप इस तरह से कोई भी एप्लीकेशन का टाइम सेट कर सकते हैं। बैक आते हैं, आपके यहाँ पर मिलता है ऐप क्लोन, मतलब आपके यहाँ पर जो जो एप्लीकेशन दिखेंगे इस तरह से इसको ऑन करेंगे तो क्लोन हो जाता है, मतलब दो एप्लीकेशंस हो जाते हैं। ऐप ड्राइवर में देखें तो यहाँ पर दो एप्लीकेशंस हो चुके हैं फेसबुक। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है वापस इस सेटिंग्स में, और इसी ऐप setting में हम जब आएंगे नीचे आना है अनयूज्ड ऐप, मतलब आप बहुत सारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड करके रखे हैं, फालतू में पड़े हैं अपने फ़ोन को, तो यहाँ पर वो बताएगा। यहाँ से आप देखकर इसको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। आपका स्मार्टफोन स्पीड भी चलेगा अगर एप्लीकेशन का लोड कम है तो, और स्टोरेज में स्पेस भी रहेगा। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आना है, आपको आना है इस तरह से नीचे रैम एंड स्टोरेज स्पेस में आपको आना है, और यहाँ पर मैनेज स्टोरेज पर आप क्लिक करके यहाँ से आ, कोई भी एप्लीकेशन को आप डिलीट करना चाहे यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ पर देख लीजिए। और फ्री अप इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से इसको निकाल भी सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर चलिए यहाँ पर क्लीन वगैरह कर सकते हैं आप अपने स्मार्टफोन को। और सेटिंग्स में आने के बाद इसी रैम एंड स्टोरेज स्पेस में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है रैम, इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से इस setting को ऑन करके एट जी बी रैम को प्लस कर सकते हैं, मतलब एट जी बी रैम को बढ़ा सकते हैं। इसको आप ऑन करेंगे तो आपका स्मार्टफोन और भी अच्छे से परफॉर्म करेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों वापस इस setting में आने के बाद इस तरह से नीचे आना है आपको, यहाँ पर सिक्योरिटी setting में आना है, यहाँ पर गूगल प्ले प्रोटेक्ट इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से स्कैन कर सकते हैं। यहाँ से स्कैन भी आप करेंगे तो कोई भी एप्लीकेशन ऐसे हैं जिससे आपकी फ़ोन को रिस्क है, हैकिंग के रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन है क्या, यहाँ पर भी वो स्कैन करके बताएगा, ये गूगल स्कैन करेगा, ये बेटर होगा। उसके बाद बैक आने के बाद यहाँ पर है फाइंड my device, ये ऑफ है तो इसको ज़रूर ऑन करना। अब मान लो आपका स्मार्टफोन घूम जाता है तो आप बड़े आराम से ट्रैक कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन को और देख सकेंगे कहाँ है आपका स्मार्टफोन। और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है सिक्योरिटी setting में आने के बाद प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन, आपको इस setting में आना है।
आने के बाद यहाँ पर पैटर्न पिन पासवर्ड आप जो रखना चाहिए रख कर यहाँ से चलिए मैं बता देता हूँ, यहाँ पर हाई वगैरह आप कुछ भी डाल देंगे तो चलिएगा। उसके बाद यहाँ पर ऐप इंक्रिप्शन पर आप क्लिक करके तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, मैसेज को यहाँ पर लॉक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैसेंजर ओपन करेंगे तो ये लॉक पूछेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको सेम setting में आना है। setting में आकर नीचे आकर इसी सिक्योरिटी setting में आना है और आपको नीचे आकर privacy and app encryption setting में आना है और यहाँ से एक बार अनलॉक करना है। यहाँ पर हाइड ऐप्स है, यहाँ से आप एप्लीकेशंस को हाइड कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं फेसबुक को हाइड कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पर दोनों फेसबुक हाइड हो चुके हैं। यहाँ पर हम ढूंढेंगे एप्लीकेशन वो फेसबुक को नहीं मिलेगा क्योंकि हमने हाइड किया है। वापस से उसी setting में जाकर इसको निकालेंगे तो यहाँ पर निकल जाता है, अनमार्क करेंगे तो। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों वापस से सेटिंग्स में और आपको नीचे आना है इस तरह से। यहाँ पर शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है। यहाँ पर स्मार्ट मोशन आपको इस setting में आना है। Shake to turn on the flash इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप होम स्क्रीन पर रहकर फोन को हिलाएंगे, शेक करेंगे दो बार तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में। उसके बाद आपको नीचे आकर इसी शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है। आने के बाद यहाँ पर स्मार्ट मोशन setting में आना है और यहाँ पर स्मार्ट वेक इस setting में आपको आना है। यहाँ पर स्वाइप अप टू अनलॉक है, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें तो आप इस तरह से ऊपर लेकर जाएंगे उंगली तो अनलॉक हो जाता है। डायरेक्ट एक बार लॉक पूछेगा, ये देख सकते हैं यहाँ पर लॉक पूछेगा, उसके बाद डायरेक्ट अनलॉक होता है। उसके बाद यहाँ पर है swipe down to take a photo, इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं तो नीचे लेकर आएंगे उंगली तो कैमरा ऐप ओपन हो जाता है, लॉक वगैरह कुछ भी नहीं पूछेगा, ये देख सकते हैं। उसके बाद और बैक आने के बाद आपको मिलता है दोस्तों उसी setting में यहाँ पर है, एक स्टेप बैक आते हैं, यहाँ पर स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ इस setting में आपको आना है। यहाँ पर रेस टू वेक को आप ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके कहीं भी फोन को रखे हैं तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर है डबल टैप टू लाइट, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो लॉक करके रखें फोन को, डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर double tap to turn off, इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखना चाहते हैं अभी फोन को, डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर ये जो नॉच में लाइटिंग दिख रही है आपको यहाँ पर येलो कलर में, यहाँ पर ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। आपको ओपन करना है क्रोम को, ओपन करके आपको यहाँ पर सर्च करना है रिंग रिंग एपीके, ये रहा रिंग, और एक और बार आपको रिंग करना है सर्च और रिंग रिंग एपीके आपको सर्च करके बस इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। फिलहाल इसमें इंटरनेट नहीं है, मैंने दूसरे फोन से इसको शेयर कर लिया है। इस एप्लीकेशन को क्या करना है, डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके ओपन करना है, ओपन करके सारे परमिशंस देना। परमिशंस आप देंगे तो इस स्पेस में आप आ जाते हैं। ये ऑफ रहता है, सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। आपने ऑन कर लिया तो यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। और एक कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आप अपने कैमरा के पास लेकर जाएंगे इस रिंग को। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके ये आपको मान लो कि ये ग्रीन कलर सेट करना है, तो ग्रीन कलर का जो कोड है ना, आपको क्या करना है, कॉपी करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं कॉपी कर लेता हूँ, नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देना है वही कोड को। तो चलिए यहाँ पर मैं पेस्ट भी कर देता हूँ। पेस्ट कर दिया तो यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है।
और सेगमेंट कलर पर क्लिक करके यहाँ पर आपको सिंगल को सेट करना है और इसके ऊपर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके यहाँ पर ग्रीन कलर को सेट कर लेना है। इस तरह से सेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों वापस से सेटिंग्स में और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर है शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting, इस setting में आना है वापस से। यहाँ पर आपको मिलता है अभी क्विक एक्शन या ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। आप सबसे पहले ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फोन को तो वॉल्यूम माइनस बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, देख सकते हैं। अभी हम इसमें दूसरा फीचर भी लेकर आ सकते हैं। यहाँ पर ओपन ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद का ऐप सेट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं कर लेता हूँ, यूट्यूब को कर लेता हूँ। यूट्यूब को मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब मान लो लॉक करके रखे हैं फोन को, वॉल्यूम माइनस बटन जो साउंड कम करने वाला बटन है इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये ओपन हो जाता है दोस्तों डायरेक्ट ये यूट्यूब। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में और नीचे आकर इसी शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और यहाँ पर है इजी टच, इस setting में आकर इसको ऑन कर लेना है और एक इस तरह से बटन निकल कर आता है। यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ से भी आप, और उसके बाद यहाँ से आप कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं छोटा सा पॉपअप में। इसके अलावा और आप यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, फ्लैश को ऑन ऑफ कर सकते हैं और आप यहाँ पर नीचे अभी फ़िलहाल तो ये एक ही मैसेंजर दिख रहा है, एक ही ऐप दिख रहा है मैसेंजर। आप यहाँ पर कर सकते हैं कस्टमाइज मेनू पर क्लिक करेंगे तो प्लस पर क्लिक करके और भी आप यहाँ पर एप्लीकेशंस ऐड करके रख सकते हैं आपके मनपसंद के। आप यहाँ पर देख सकते हैं वो एप्लीकेशंस भी आपको यहाँ पर भी मिलेंगे। अभी फिलहाल तो ये ग्रे कलर दिख रहा है, इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपको बैक आना है, यहाँ पर स्किन है, यहाँ पर आपको जो स्किन अच्छा लगता है वो स्किन आप यहाँ पर सेट करके रख सकते हैं। चलिए यहाँ पर मुझे ऑरेंज अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं ऑरेंज सेट कर लिया है। आते हैं दोस्तों बैक आपको आना है और शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर face beauty for video call, यहाँ से आप इसको ऑन करेंगे तो आप इस नॉर्मल फ़ोन से भी वीडियो कॉल करते वक्त भी फेस ब्यूटी दिखेगा आपको इसको ऑन करने के बाद। उसके बाद मोर ऐप्स पर क्लिक करके और इन एप्लीकेशन से भी आप वीडियो कॉल करते हैं तो भी आपका फेस ब्यूटी दिखेगा। आते हैं बैक, आपको यहाँ पर मिलता है फ्लैश नोटिफिकेशन। इस setting में आकर इनकमिंग कॉल्स को ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो पीछे फ्लैश है वो लगेगा दोस्तों। आप कहीं भी फोन को रखें तो फ्लैश को लगता हुआ देखकर पहचान सकते हैं कॉल आ रहा है बोलकर। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करना है होम स्क्रीन पर और यूआई कलर पर आप क्लिक करके यहाँ पर जो आपका यूआई है उसका कलर चेंज कर सकते हैं। ये देख लीजिए, आपको जो अच्छा लगे कर लेना। ये देख सकते हैं इसका कलर अभी इस तरह से हो चुका है। यहाँ पर ये देख लीजिए ये अप्लाई हो चुका है अपने हिसाब से। यहाँ पर मैं ग्रीन कर लेता हूँ तो ये हो चुका है। ये अपने हिसाब से रख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। अगले फीचर की बात करने के लिए वापस से लॉन्ग प्रेस करते हैं होम स्क्रीन पर या दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करेंगे। उसके बाद आपके यहाँ पर होम स्क्रीन दिखता होगा, swipe downwards on home screen. इस setting में आकर नोटिफिकेशन सेंटर कर लेना है। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल नीचे लेकर आना है तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए ये जो गूगल सर्च है ना यहाँ पर साइड में, इसको निकालने के लिए दो उंगलियों से पिंच करेंगे, होम setting में आएंगे, गूगल डिस्कवर को ऑफ करेंगे, चला जाएगा। आपको इसी तरह के और भी top 100 plus tips and tricks, interesting hidden features वाला वीडियो देखना है या चार्जिंग टेस्ट वाला वीडियो देखना है या कैमरा की सेटिंग्स वाला वीडियो देखना है, उन सारे वीडियोस की लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो आपको एंड स्क्रीन में 3 सेकंड्स के बाद में दिखेंगे वो वीडियोस।